नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज है हमारा डे टू एंड आज हम करने वाले हैं इस चैप्टर का revision indicators of growth and development. जल्दी से आप आ जाइए एंड हर रोज़ रात को साढ़े नौ बजे आपको प्रेजेंट ही रहना है। Don't miss it, don't miss it, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ें आपको दी जा रही है इस revision बैच में। पूरा का पूरा फ्री है, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, ठीक है, आपके बेनिफिट के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं इस चैप्टर का revision. सबसे पहले आप मार्क्स देख लीजिए, विदाउट ऑप्शन अगर हम देखें तो दस मार्क्स एंड विद ऑप्शन अगर हम देखें तो इस चैप्टर से तेरह मार्क्स के आपके सवाल आने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है M C Qs one marks, two mark and three marks के लिए, ठीक है। तो उसी के हिसाब से हम इस चैप्टर को समझने वाले हैं, अच्छी तरह से revision करने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। ओके, तो हम revision कर रहे हैं इसलिए हम एकदम डीप में तो नहीं जाएंगे, लेकिन मैं ऐसे आपको चीज़ें समझाऊंगी कि आपको सब कुछ समझ आने ही वाला है। अब देखिए, इस चैप्टर में सबसे पहले आप दो टर्म्स के साथ भिड़ने वाले हैं। जो पहला टर्म है वो है इकोनॉमिक ग्रोथ एंड जो दूसरा टर्म है वो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। आपको इनके बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। देखिए, इकोनॉमिक ग्रोथ जो होता है ना वो डेवलप्ड कंट्रीज़ में होता है, याद रखिएगा, और जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ में होता है। हमारा इंडिया कौन सा कंट्री है, डेवलप्ड या डेवलपिंग? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। Developing, yes, very good, right. ये भी सवाल आ सकता है। ओके, तो इन दोनों को जनरली सेम समझा जाता है, बट एक्चुअली में ये दोनों अलग है, ठीक है। The economic problem of developing country is economic development and for developed countries it is economic growth. आपको ये एकदम बढ़िया तरीके से याद रखना है। डेवलप्ड कंट्री में क्या होता है, economic growth, and developing country का सॉल्यूशन क्या है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ठीक है। अब ये दोनों होते क्या है वो भी हम समझेंगे। सबसे पहले तो आता है इकोनॉमिक ग्रोथ। देखिए, ग्रोथ, ग्रोथ आपको पता ही है, right. Growth means economic growth, मतलब आर्थिक ग्रोथ, ठीक है, आर्थिक बढ़ोतरी। Economic growth relates to long run increasing total output of an economy. देखिए, एक इकोनॉमी है, एक कंट्री है, जब उसका प्रोडक्शन लगातार बढ़े जा रहा है लॉन्ग रन में, तो हम कहेंगे कि भैया इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है, ठीक है। एंड जब आउटपुट यानी प्रोडक्शन बढ़ रहा है तो नेशनल इनकम भी बढ़ रहा होता है एंड साथ में पर कैपिटा इनकम भी बढ़ रहा होता है। आप देखेंगे कि ये दोनों जो चीज़ें हैं, नेशनल इनकम हो, पर कैपिटा हो, या फिर ये भी तीसरा आउटपुट यानी प्रोडक्शन, ये सब क्वांटिटेटिव है, राइट। क्वांटिटी वाली चीज़ें हैं, इनको आप गिन सकते हो, माप सक माप कर सकते हो, ये सब आप कर सकते हो। तो इकोनॉमिक ग्रोथ एक क्वांटिटेटिव टर्म है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो चीज़ें आती हैं वो नाप तोल करी जा सकती हैं। एंड इकोनॉमिक ग्रोथ का भी मतलब आपको समझ में आ गया होगा।
यहाँ पे डेफिनेशन भी दिया हुआ है, इसमें भी वही चीज़ लिखी हुई है कि जब हमारा जो नेशनल इनकम है या फिर जो हमारा क्वांटम यानी प्रोडक्शन है गुड्स एंड सर्विसेज का, वो लंबे समय तक बढ़ता जा रहा है तो हम कहेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ हो गया है। Now what are the limitations of economic growth? Economic growth की लिमिटेशन क्या है? तो सबसे पहला है कि ये क्वांटिटेटिव है, ठीक है, इसमें क्वालिटी की कोई बात ही नहीं करी जाती है। एंड सेकंड, इसमें देखिए national income and per capita income ये तो बढ़ते हैं, लेकिन इंस्टीट्यूशनल और साइकोलॉजिकल फैक्टर्स ये तो सेम ही रहते हैं, इनमें तो कुछ बढ़ोतरी ही नहीं होती है। तीसरा, इसमें हम सिर्फ यही देखते हैं कि भाई आउटपुट कितना बढ़ रहा है। एंड चौथा, इस कॉन्सेप्ट में हम ये नहीं देखते हैं कि लोगों का भला हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है, हम तो सिर्फ output, national income and per capita income में ही लगे रहते हैं इसमें। अब जो दूसरा टर्म है वो है economic development. Now what do you mean by economic development? ये एक ऐसा प्रोसेस है जो कंटिन्यूअस होता है, यानी वो होता ही रहता है, होता ही रहता है। और ये हम किस लिए करते हैं? टू अचीव इकोनॉमिक वेलबींग, यानी हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी हो सके। देखिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हमारा नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम ये तो हमको बढ़ाना ही होता है, ये तो हमारा गोल होता ही है, लेकिन हम साथ में कुछ क्वालिटी वाली चीज़ों के बारे में भी सोचते हैं कि लोगों का भी वेलफेयर हो, ठीक है। सिर्फ इसकी वजह से, सिर्फ यही एक बहुत बड़ा फ़र्क है economic development and economic growth में। Okay, it is a multi dimensional process, मतलब इसमें क्या होता है कि हम हर चीज़ों के बारे में सोचते हैं, ठीक है। ओके, नाउ यहाँ पे आप डेफिनेशन से समझ सकते हैं that it is a multi dimensional process. यहाँ पे क्या होता है, देखिए ये जो दूसरा वाला है इसको ध्यान से देखिएगा, ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे हम ये मान के चलते हैं कि भाई जितने लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं वो लोग और ना बढ़े, मतलब हमारे देश में और भी ज़्यादा गरीबी हो ना, बल्कि गरीबी कम हो, हम ऐसा सोचते हैं। इसके अलावा जो इनकम है उसमें इनइक्वालिटी ना हो, मतलब कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी के पास तो बहुत ज़्यादा पैसा है, किसी के पास तो बिल्कुल ही पैसा नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये है हमारा गोल इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। एंड इसके साथ साथ रियल पर कैपिटा इनकम बढ़ता रहे, नेशनल इनकम बढ़ता रहे, तो मतलब हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पे सोची जाती है। That is why it is called as multi dimensional process. Okay, is it clear? Very good. I hope आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि बहुत ही आसान भाषा में आपको समझा रही हूँ। एंड नाउ इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखें, इंपॉर्टेंट है। ओके, ये सब टू मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है। आपको पूछा जा सकता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मतलब, अ, तो उस टाइम पे आप उसके कैरेक्-, उसका एक डेफिनेशन लिख के उसके कैरेक्टरिस्टिक्स समझा सकते हैं। सो, सबसे पहला तो ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। दूसरा, इसमें क्वांटिटेटिव चेंजेस तो होते ही हैं, जैसे कि पर कैपिटा, अ, और, अ, अपना नेशनल इनकम तो बढ़ता ही है, साथ में कुछ क्वालिटेटिव चेंजेस भी इसमें होते हैं। तीसरा देखिए, जब डेवलपमेंट होता है ना उस समय लोगों के जो डिमांड्स होते हैं गुड्स और सर्विसेज को लेके वो भी बढ़ते हैं। एंड जो लेबर्स होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा डायनेमिक हो जाते हैं, क्योंकि भाई प्रोडक्शन बढ़ रहा है तो वो लोग भी डायनेमिक हो जाते हैं। इसके अलावा कैपिटल फॉर्मेशन बढ़ता है। ऑफ कोर्स अब हमारे को भाई नए नए कमोडिटीज़ के डिमांड आ रहा है तो उसके हिसाब से हमको अपना कैपिटल भी बढ़ाना पड़ेगा। टेक्नोलॉजी में भी चेंजेस आते हैं। जब इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है तो हमारी टेक्नोलॉजी भी बढ़िया होने लगती है। एंड एक स्टेज आने के बाद ये जो डेवलपमेंट है वो खुद ही बढ़ता जाता है, इसमें किसी को जोर नहीं लगाना होता। Clear? Okay, now what are the limitations of this. अब इसके भी कुछ लिमिटेशंस होते हैं। हर एक इंसान के ही अंदर कुछ खूबियाँ होती हैं तो कुछ कमियाँ भी होती हैं। उसी तरह से कोई भी चीज़ Economics में भी परफेक्ट नहीं है, कुछ खूबियाँ हैं तो लिमिटेशंस भी हैं। तो उसी तरह से हमारे जो भैया हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इनका जो सबसे पहला लिमिटेशन है वो ये है कि यहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट की बात नहीं करी जाती है। दूसरा, हम इसको उस तरह से मेजर नहीं कर पाते हैं जैसे कि हम इकोनॉमिक ग्रोथ को कर लिया करते थे, क्योंकि इसमें क्वालिटेटिव चीज़ें भी आती हैं ना, तो क्वालिटेटिव चीज़ों को नापना थोड़ा मुश्किल होता है। एंड तीसरा, ऐसा कहा जाता है कि जब भाई इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है तो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इम्प्रूव होना चाहिए, लेकिन इंडिया में ऐसा क्यों नहीं? इंडिया में तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है लेकिन लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग तो सुधर ही नहीं रहा है। तो भाई ये भी एक लिमिटेशन है, ठीक है। Now this is very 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 important, I will say it is must, it may come in two mark, three mark, okay. इसको आप स्टार बना के रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये difference between economic growth and economic development. यहाँ पे ये ऐसा अ, थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है टेक्स्ट बुक में, इधर इकोनॉमिक डेवलपमेंट आना चाहिए, इधर इकोनॉमिक ग्रोथ आना चाहिए। चलिए हम समझते हैं। इकोनॉमिक डेवलपमेंट एक प्रोसेस है और इकोनॉमिक ग्रोथ एक अकरेंस है, हो जाता है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट में क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव दोनों चेंजेस होता है, यहाँ पे सिर्फ क्वांटिटेटिव होता है। क्लियर। तीसरा, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में ये सवाल आता है कि हम जो अनयूटिलाइज्ड रिसोर्सेज हैं, मतलब वो रिसोर्सेज जिनको अभी तक इस्तेमाल नहीं किया गया है, उसे हम कैसे इस्तेमाल करेंगे। एंड इकोनॉमिक ग्रोथ में हम इस चीज़ पे फोकस करते हैं कि जो हमारे पास रिसोर्सेज है उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा। चौथा, economic development is for developing countries and it is for developed countries and it is very difficult to measure. भाई साहब मुश्किल है ये नापना, but it is easy to measure. This is the concept is broad and wait a second, the concept is narrow. Economic development, uh, एक सेकंड, ओके।
सेवेंथ पॉइंट इधर तक आपको समझ में आ गया है। Economic development is related to distribution. यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन की भी बात करी जाती है पर कैपिटा इनकम के साथ साथ, मतलब कि भाई आ, किसके पास कितना पैसा है, कहीं किसी के पास बहुत ज़्यादा पैसा तो नहीं है और किसी के पास बिल्कुल पैसा नहीं है, ये भी इसमें देखा जाता है। बट यहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं, यहाँ पे तो सिर्फ पर कैपिटा इनकम ही देखा जाता है। ये थोड़ा स्लो प्रोसेस है, this is fast process. Okay, and economic development is not possible without economic growth. थोड़ा सा यहाँ पे गलत हो गया है, एक्चुअली प्रिंटिंग ही मिस्टेक है। Economic growth is not possible without economic development, ऐसा आएगा। देखो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पहला पहले होता है, उसके बाद हम अचीव करते हैं ग्रोथ। तो इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं पॉसिबल है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बिना। भाई पहले डेवलपमेंट होगा फिर ही ग्रोथ होगा, ओके, क्योंकि पहले आपकी जो कंट्री है वो डेवलपिंग कंट्री बनेगी, फिर वो एक डेवलप्ड कंट्री बनेगी, राइट। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं और अब हमारा इस चैप्टर का दूसरा एक टॉपिक शुरू होता है। एक तो ये सब था इकोनॉमिक डेवलपमेंट वगैरह, और अब ये आता है इंडिकेटर्स ऑफ डेवलपमेंट। देखिए अगर आपकी जो कंट्री है उसमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है तो कितना हो रहा है, कितनी तेज़ी से हो रहा है, इसके लिए कुछ हमारे पास मेजरिंग रॉड्स हैं, उसी को कहा जाता है इंडिकेटर्स ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट। भाई नापने के लिए कुछ तो होना चाहिए ना, जैसे बुखार नापने के लिए आपके पास थर्मोमीटर होता है, वैसे ही डेवलपमेंट नापने के लिए जो चीज़ें होती हैं उसको इंडिकेटर बोला जाता है, ठीक है। तो ऐसे कितने इंडिकेटर्स हैं, लेट्स सी। देखिए यहाँ पे चार इंडिकेटर्स आपको टेक्स्ट बुक में हैं, national income, per capita income, P Q L I and H D I. इन चारों के बारे बारे में बात करते हैं एक एक करके। सबसे पहले तो नेशनल इनकम के आधार पे हम देखते हैं कि हमारा जो देश है वो डेवलपमेंट की तरफ जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अगर मेरे देश का नेशनल इनकम हर साल बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, तो मैं बोलूँगी कि हाँ डेवलपमेंट हो रहा है। अगर नहीं बढ़ रहा है तो मैं कहूँगी कि डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। अगर कम हो रहा है हर साल के कंपैरिजन में तो मैं कहूँगी अंडर डेवलपमेंट हो रहा है। और अगर हो ही नहीं रहा है तो मैं कहूँगी भाई स्टेगनेंसी चल रही है, मतलब कि रुका हुआ है सब कुछ, ठीक है। यहाँ पे एक टेबल है, Norway, America, Sri Lanka, China, India, Pakistan, इसका फिगर दिया हुआ है कि हर साल कितना नेशनल इनकम परसेंट में इन लोग का बढ़ता है। तो अपना इंडिया ही इसमें सबसे हाईएस्ट है, इंडिया एंड चाइना, बिकॉज हमारा पॉपुलेशन भी उतना ज़्यादा है। नाउ देर आर लिमिटेशंस. अगर आप नेशनल इनकम के आधार पर ये जांचते हो कि मेरा देश डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहा है कि नहीं, so there are certain limitations. जो पहला है वो है कि भाई जब आप नेशनल इनकम गिनने जाएंगे ना तो एक्चुअली में आप उसको काउंट ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं यार नेशनल इनकम को सही से कैलकुलेट करने के लिए। डबल काउंटिंग, दो बारी गिन लिया, या सेल्फ कंजम्पशन की चीज़ें, या फिर डेप्रिशिएशन अलग अलग मेथड से कर लिया कैलकुलेट, इलीगल इनकम, टैक्स से बचने के लिए कुछ लोगों ने गपचाबाजी कर दिया, बार्टर ट्रांजैक्शन अगर लोग कर रहे हैं, इलिटरेसी, एम्प्लॉयमेंट, ये सारी जो चीज़ें हैं ना, इसकी वजह से हम कभी ट्रू नेशनल इनकम पता ही नहीं कर पाते हैं। The second one is population. See, आप हम ये पता लगा लेते हैं भाई कि नेशनल इनकम से ही हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट नापा जाएगा, लेकिन हमको पॉपुलेशन के बारे में भी सोचना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार पॉपुलेशन बढ़ता जा रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और नेशनल इनकम थोड़ा थोड़ा भी बढ़ रहा है तो हम सोच रहे हैं कि भाई हम तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ जा रहे हैं। नहीं भाई, पॉपुलेशन का जो रेट है ना उससे ज़्यादा हमारा ये वाला ग्रोथ होना चाहिए, तभी हम बोलेंगे कि हाँ भाई एक्चुअली में इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है। एंड थर्ड, बहुत सारे मेथड्स हैं नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के। तो मेरे इंडिया में अगर मैंने कोई दूसरा मेथड इस्तेमाल करके नेशनल इनकम कैलकुलेट किया, यूएसए में कोई और मेथड चल रहा है और कहीं और मेथड चल रहा है, ऐसे में ऐसे में क्या होगा, ऐसे में अलग अलग फिगर्स सामने आएंगे। जब अलग अलग फिगर्स सामने आएंगे तो हम कैसे पता करेंगे कि कौन सा देश ज़्यादा डेवलप्ड है या नहीं है, या डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है। Now the second indicator is per capita income. National income में इतनी कमियां हैं इसलिए लोगों ने सोचा कि नेशनल इनकम को साइड कीजिए, अब पर कैपिटा इनकम को लेके आते हैं और देखते हैं भाई इसके हिसाब से कि हमारे देश में इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं। तो सेम है कि अगर पर कैपिटा इनकम आपका हर साल बढ़ रहा है तो आप डेवलपमेंट की तरफ जा रहे हो, नहीं बढ़ रहा है तो आप नहीं जा रहे हो, कम हो रहा है तो आप अंडर डेवलपमेंट की तरफ जा रहे हो, एंड अगर हो ही नहीं रहा है तो आप स्टेगनेंट हो। बट ये भी पता होना चाहिए कि पर कैपिटा इनकम होता क्या है। It is important for one marker. Per capita income is average income per head. एक इंसान कितना कमाता है उसको हम पर कैपिटा इनकम बोलते हैं। मतलब total income of our country divide by total population, तो पर कैपिटा इनकम निकल के आता है। ठीक है, मतलब एक इंसान एवरेज में कितना कमा रहा है उसको हम पर कैपिटा इनकम बोलते हैं। यहाँ पे टेबल्स में फिगर्स दिए हुए हैं जिसके हिसाब से Norway is at the top and India की सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा बुरी है इसमें, क्योंकि हमारा पॉपुलेशन ज़्यादा है, वो भी हमें देखना पड़ेगा।
नाउ लोगों को ये भी एक्सेप्ट नहीं था कि भाई पर कैपिटा इनकम को भी हम नहीं एक्सेप्ट कर सकते हैं एज अ इंडिकेटर, क्योंकि इसमें भी बहुत सारी कमियां हैं। पहली कमी यह है कि पर कैपिटा इनकम में मैंने आपको अभी फॉर्मूला बताया कि total income upon total population. अब आप टोटल इनकम तो पता कर लेते हैं, ठीक है, लेकिन पॉपुलेशन लिखने की जब बात आती है ना तो आप सिर्फ एस्टिमेट लगाते हैं कि हाँ भाई इतना पॉपुलेशन होगा, बट एग्जैक्टली करेक्टली कितना पॉपुलेशन है वो हमारे को नहीं पता है, क्योंकि सेंसस दस-दस साल पे होता है पॉपुलेशन का, ठीक है। तो हम एक एस्टिमेट लेके चलते हैं तो भाई पर कैपिटा इनकम गलत ही आना है। एंड देखो पर कैपिटा इनकम निकालने के लिए आपको टोटल नेशनल इनकम चाहिए। अब अगर तुमने नेशनल इनकम गलत निकाला है तो ऑफ कोर्स जाहिर सी बात है कि पर कैपिटा इनकम भी गलत ही आने वाला है। और ये जो पर कैपिटा इनकम है ना, ये जस्ट एक एवरेज है, और एक एवरेज के बेसिस पे हम डिसीजन लेंगे तो वो बेवकूफ़ी होगी, ओके। एंड चौथा, डिफ़िकल्ट इन कंपैरिजन। अगेन हम जो ये पर कैपिटा इनकम निकाल रहे हैं, हमें सबसे पहले हम अपने अपने करेंसीज में निकालते हैं, उसको यूएस डॉलर में कन्वर्ट करो एंड then checkout करो, ये सब बहुत हेक्टिक सा प्रोसेस है। And last is deceptive indicator. ये जो पर कैपिटा इनकम है ना, इससे एक्चुअल इनकम किसी भी इंसान का पता नहीं चलता है, इसलिए हम ऐसा नहीं बोल सकते कि ये एक सच्चा इंडिकेटर है, ओके। तो इतनी कमियां हैं इसमें पर कैपिटा इनकम में, नेशनल इन, नेशनल इनकम से भी ज़्यादा कमियां हैं इसमें। फिर जो तीसरा इंडिकेटर आता है that is PQLI. Now what is PQLI? The full form is physical quality of life. Physical quality of life index. उससे पहले अपने को ये समझना पड़ेगा कि फिजिकल क्वालिटी ऑफ लाइफ क्या है। तो मैं ज़रा पानी वानी पी लेती हूँ, ठंड रखिए आप लोग। चलिए दोस्तों, I am back. Now what is physical quality of life? देखिए, हम ह्यूमन बींग्स की जो लाइफ की क्वालिटी है वो कैसे हम पता लगाते हैं, ठीक है। वो हम वैसे ही पता लगाएंगे कि आप क्या कंज्यूम करते हैं, आप क्या कंज्यूम करते हैं उसी के हिसाब से मैं बोल सकती हूँ कि आपके लाइफ की क्वालिटी कैसी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं बहुत ज़्यादा नेगेटिव चीज़ें कंज्यूम करती हूँ तो तुम बोलोगे कि मेरी जो लाइफ की क्वालिटी है वो नेगेटिव ही होने वाली है। अगर मैं बहुत अच्छी चीज़ें कंज्यूम करती हूँ तो मेरी लाइफ पॉजिटिव क्वालिटी की है। उसी तरह से जिस तरह का आप खाना पानी, जिस तरह के आप गुड्स सर्विसेज कंज्यूम करते हैं, उसी से ये डिसाइड होता है कि आपके लाइफ का क्वालिटी कैसा है। तो कौन कौन सी चीज़ उससे देखा जाता है? तो सबसे पहले कि आप क्या खाते हो, क्या फ्यूल यूज़ करते हो, देन आप ड्यूरेबल एंड सेमी ड्यूरेबल कौन कौन से गुड्स इस्तेमाल करते हो, आप कौन कौन से सर्विसेज लेते हो, इन सबसे डिसाइड होता है कि आपके जो लाइफ की क्वालिटी है वो कैसी है। ओके, नाउ हाँ, तो हमने जैसे कि बात कर लिया है कि देखिए इसमें तो पहले फूड देखा जाता है, then health and medical service आपको मिल रहा है कि नहीं, आपका घर वर है या नहीं, आप अच्छे से कपड़े पहनते हो कि नहीं, अच्छे मतलब आप कपड़े पहनते हो कि नहीं, देन आप पढ़े लिखे हो या नहीं, एंटरटेनमेंट आप कंज्यूम कर रहे हो, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी आपको मिल रही है, आप कम्युनिकेट कर पा रहे हो, इंफॉर्मेशन बराबर आपको मिल पा रही है, एनर्जी है, आपको प्योर ड्रिंकिंग वाटर मिल रहा है कि नहीं, एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है, इसका आ, मतलब आगे हम समझेंगे इन दोनों का। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कैसा है और ड्रेनेज फैसिलिटी मिल रही है कि नहीं मिल रही है। अगर किसी भी देश में ये दस जो चीज़ें हैं, ये जो दस चीज़ें हैं किसी भी देश में अगर ये सही है तो हम बोलेंगे कि हाँ भाई पी क्यू एल आई सही है, और जब पी क्यू एल आई सही है तो हाँ भाई इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है। अगर ये जो दस चीज़ों में बहुत गिरावट है तो हम बोलेंगे भाई पी क्यू एल आई कम है, एंड पी क्यू एल आई अगर कम है तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट कम है। समझ रहे हैं? ओके, सी ये दस चीज़ से हम फिजिकल क्वालिटी ऑफ लाइफ का पता लगाते हैं, एंड अगर ये दस चीज़ें सही है किसी भी कंट्री में तो हम बोलेंगे कि भाई कंट्री डेवलप्ड है, अगर नहीं तो हम बोलेंगे अंडर डेवलप्ड है। ठीक है, okay. Now see physical quality of life का तो हमने पता लगा लिया, but physical quality of life index इसमें हम तीन चीज़ें तीन चीज़ें बेसिकली देखते हैं। ठीक है, हम देखते हैं एक्सटेंट ऑफ एजुकेशन, देन हम देखते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी, एंड देन हम देखते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट उस देश का कैसा है। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि भाई लिटरेसी लेवल कैसा है, लोग पढ़े लिखे हैं कि नहीं पढ़े लिखे हैं। उसके बाद हम देखते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी कि उस देश के जो लोग हैं वो कितना जी रहे हैं, उसको कहा जाता है life expectancy. Number of years a child is expected to live at the time of its birth. जब किसी बच्चे का जन्म होता है तब कितना एक्सपेक्टेडली वो जी सकता है, ये देखा जाता है। एंड इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, मैंने कहा था ये हम आपको समझाएंगे, ये इम्पोर्टेंट भी है वन मार्क के लिए। देखिए During a year number of infants who die before one year out of thousand births is known as infant mortality rate. अगर सिर्फ इन्फेंट मोर्टेलिटी बोला जाए तो उसको आप ऐसे लिख सकते हो कि भाई एक साल के अंदर अंदर कितने बच्चे मर जाते हैं। लेकिन अगर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट पूछा जाए तो आपको ये लिखना है एक साल में कितने बच्चे हैं जो एक साल के भी नहीं हो पाते हैं, वो मर जाते हैं, और जब हम उसको थाउजेंड बर्थ से कंपेयर करें तो जो निकल के आता है उसको इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बोलते हैं। ठीक है, तो इन तीनों का इंडेक्स निकाला जाता है और तब बन के आता है पी क्यू एल आई। अब देखिए फिजिकल क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए हमने दस चीज़ें देखी थी, लेकिन अगर physical quality of life index की बात करें तो उसमें ये तीन डिटर्मिनेंट्स ही होते हैं जो अभी हमने पीछे देखे। वाई ओनली दिस थ्री? तो देखिए ये जो तीन चीज़ें हैं ना वो बहुत वैलिड है, हर देश में ये होता ही होता है, इसलिए इसको लिया गया है। ठीक है, एंड ये जो तीनों फैक्टर्स है इसमें रिजल्ट की बात करी जाती है, एफर्ट्स की बात नहीं करी जाती है, और ये तीनों प्रोडक्ट बेस्ड हैं, इसीलिए इन तीनों को लिया गया है। और वो तीन है literacy, life expectancy and infant mortality rate. Now see P Q L I निकाला कैसे जाता है, तो ये जो तीन इंडिकेटर है ना इनको सौ सौ का वेटेज दिया जाता है और फिर एवरेज निकाला जाता है। और हम ज़ीरो टू हंड्रेड के बीच में देखते हैं, आ, मतलब हम ज़ीरो टू हंड्रेड के बीच में क्या करते हैं, मार्क्स देते हैं। जैसे देखो ये तीन इंडिकेटर है, ठीक है, तो इसको मुझे सौ के अंदर मार्क्स देना है, इसको देना है, इसको देना है, और फिर मुझे क्या करना है, इनका एवरेज निकालना है। अगर पी क्यू एल आई मेरा सौ के करीबन आया है तो मतलब मेरा देश अच्छा है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है। अगर P Q L I zero के पास आ रहा है मतलब मेरे देश में डेवलपमेंट ही नहीं हो रहा है। और ये जो पी क्यू एल आई है ये हमेशा ज़ीरो टू हंड्रेड के बीच में ही आने वाला है। Higher the P Q L I more the economic development, lower the P Q L I lesser the economic development. ठीक है, नाउ इसके फ़ायदे क्या है कि जब आप पी क्यू एल आई को इंडिकेटर के रूप में देखते हैं तो क्या इसके आपको फ़ायदे मिलते हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें जो चीज़ें इंक्लूड करी गई हैं वो हमारे स्टैंडर्ड ऑफ ह्यूमन लाइफ, हमारा जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो ही है एक्चुअली में, उसी के हिसाब से है, इसलिए ये अच्छी बात है। एंड दूसरा ये पर कैपिटा इनकम से तो बेटर है। एंड तीसरा इसमें थोड़ी कम कमियां हैं नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम से कंपेयर करें तो, इसलिए भी ये सही है।
पी क्यू एल आई से कंपैरिजन करना भी आसान है, हर देश के साथ, हर ग्रुप के साथ आप कंपैरिजन भी कर सकते हैं। एंड आप पी क्यू एल आई अलग अलग ग्रुप के लिए बना सकते हैं, जैसे अर्बन एरिया के लिए, रूरल एरिया के लिए, फीमेल मेल सब के लिए आप बना के देन कंपैरिजन कर सकते हैं। बट इसके भी लिमिटेशंस है, ठीक है, ऐसी बात नहीं है कि इसमें लिमिटेशंस है ही नहीं। पहला तो इसका यही लिमिटेशन है कि इसमें सिर्फ तीन चीज़ें दी हुई हैं। अब भाई बड़ा पिक्चर देखना है तो सिर्फ तीन चीज़ों से काम कैसे चलेगा। दूसरा, यहाँ पे तो एवरेज निकाला जाता है भाई, एवरेज निकालने से कैसे बात होगा, एवरेज पे हम कोई भी डिसीजन कैसे ले लेंगे। एंड तीसरा, अगर एक कंट्री का P Q L I high आता है तो हम ये नहीं बोलेंगे कि उस उस कंट्री का इकोनॉमिक डेवलपमेंट हाई ही है दूसरे कंट्रीज़ के हिसाब से, ऐसा जनरली होता नहीं है। एंड चौथा, हम यहाँ पे सारे इंडिकेटर्स को जो हंड्रेड हंड्रेड का वेटेज देते हैं ना, ये एक्चुअली में अनफेयर है, क्योंकि सब उतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है। कुछ लाइफ में ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, कुछ लाइफ में कम कम इम्पोर्टेंट होता है। एंड चौथा, यहाँ पे ना इनकम को इनकम को यहाँ पे इग्नोर करा जाता है, which is a bad thing, क्योंकि इनकम बहुत कुछ है हमारी लाइफ में, तो इसके वजह से भी पी क्यू एल आई ठीक नहीं है। एंड जो P Q L I rich countries का होता है ना, वो बहुत स्लोअर रेट से बढ़ता है, क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने सब कुछ अचीव कर लिया है। अच्छी पढ़ाई हो, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हो, ये सब ऑलरेडी उन्होंने अब अचीव कर लिया है, तो अब थोड़ी ना वो और उठेंगे, ऊपर उठेंगे, ऐसा थोड़ी ना होगा। इसलिए पी क्यू एल आई उनका बड़े ही स्लोअर रेट से बढ़ता है। तो ये भी एक लिमिटेशन है भाई कि फिर उन देशों का हम कैसे निकालेंगे इकोनॉमिक डेवलपमेंट, राइट। अब ये जो चौथा इंडिकेटर हमारा आता है वो है H D I. P Q L I से भी मन भरा, अब आता है एच डी आई. नाउ ये सबसे नया इंडिकेटर है इकोनॉमिक डेवलपमेंट को नापने का। एंड ये एक रिपोर्ट जो कि 1990 में आई थी उसी में इसको प्रेजेंट किया गया था। इसमें भी कुछ डिटर्मिनेंट्स होते हैं जिसके हिसाब से देखा जाता है कि भाई इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। Again this three, life expectancy already you know, literacy और education and good standard of living. Life expectancy, एक इंसान कितने साल एक्सपेक्टेड है जीने के लिए। दूसरा नॉलेज, वो इंसान कितना पढ़ा लिखा है, ठीक है, आ, उसको वो स्कूल गया है कि नहीं गया है, कितने साल गया है एंड कितना एक्सपेक्टेड था कि उसे जाना चाहिए था। एंड तीसरा हम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देखते हैं कि उस हिसाब उस इंसान को अच्छा खाना, अच्छा पानी, मेडिकल फैसिलिटी, साफ़ सफाई, मोर्टेलिटी रेट सही है कि नहीं, अंडर नरिश्ड लोग तो नहीं है, ये सब हम देखते हैं गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में।
Now H D I के बारे में अगेन यही तीनों को, यही तीन तीन चीज़ों के हिसाब से निकाला जाता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपके एमसीक्यू या वन मार्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Let me change the colour. सबसे पहले तो देखिए maximum value of H D I one है, क्योंकि ये एच डी आई रेंज करेगी ज़ीरो टू वन के बीच में। मतलब एच डी आई हम निकालेंगे तो आंसर हमारा एक से सौ के बीच में नहीं बल्कि ज़ीरो से वन के बीच में आएगा। ये कहाँ पे आता है? पी क्यू एल आई में आता है। अगर जो कंट्री वन के क्लोज़र है, वन के क्लोज में है, तो हम बोलेंगे कि वो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है। अगर वो वन से दूर है तो हम बोलेंगे कि वो बहुत ही लेस डेवलप्ड है। एंड 2014 में जब निकाला गया था उस समय पे नॉर्वे ने रैंक वन लेके आए थे ये लोग, इनका एच डी आई था ज़ीरो पॉइंट नाइन फोर फोर। यहाँ पे टेबल है, आप गो थ्रू कर सकते हैं। एंड इसी टेबल का यहाँ पे डेटा दिया हुआ है जो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है मेरे हिसाब से, बस ये कंक्लूजन इम्पोर्टेंट है कि Norway is at the number one, India is at one thirty rank and total one eighty eight countries थे। ओके, तो इंडिया में ह्यूमन डेवलपमेंट मॉडरेट है एच डी आई के हिसाब से, एंड ये जो नीजर कंट्री है इट कम्स लास्ट. तो ये चीज़, चार चीज़ें आप याद रखना, it is important for MCQ या वन मार्क के लिए। Now H D I important है क्या, एच डी आई सही है क्या उन तीन इंडिकेटर से? तो देखिए H D I, H D I को आप बोलेंगे कि हाँ भाई ये ठीक है, ये कंप्लीट है, क्योंकि ये सिर्फ इकोनॉमिक फैक्टर्स ही नहीं बल्कि सोशल वेलफेयर ये सब, ये सारी चीज़ों पे भी ध्यान दे रहे हैं। एजुकेशन एंड हेल्थ को भी ये लोग उसका भी डिटर्मिनेंट से चेकआउट कर रहे हैं कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। दूसरा, एच डी आई निकाल के हम लोगों को बता रहे हैं कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट ही हमारा गोल नहीं है, बल्कि हमारा जो गोल है वो है ह्यूमन वेलफेयर। ट्रू प्रोग्रेस तो तभी होगा जब इकोनॉमिक प्रोग्रेस भी हो रहा है एंड सोशल प्रोग्रेस भी हो रहा है, और यही चीज़ हमको एच डी आई दिखाती है। एच डी आई बहुत ही ज़्यादा फंक्शनल है। और देखिए एच डी आई प्रोग्रेसिव है, एंड एच डी आई जब आप निकालते हैं ना किसी भी कंट्री में तो वहाँ के गवर्नमेंट को आइडिया लगता है कि कहाँ डेवलपमेंट करना चाहिए और कहाँ पे डेवलपमेंट एनफ है। बट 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 ये भी एकदम प्योर नहीं है, इसके भी लिमिटेशंस है बाकियों की तरह। इसका पहला लिमिटेशन है कि इसमें भी तीन <laughs> सोशल इंडिकेटर्स हैं जो कि कम है लोगों के हिसाब से, एंड यहाँ पे भी इक्वल वेटेज दिया गया है।
तो ये भी जायज़ नहीं है, ऐसा लोगों का कहना है। एंड ये एक एब्सोल्यूट चीज़ नहीं है, ये एक रिलेटिव चीज़ है, रिलेटिव प्रोग्रेस दिखाता है, एब्सोल्यूट नहीं दिखाता। तो ये भी एक लिमिटेशन है। अदर्स देन एच डी आई हमारे पास ये और चार इंडिकेटर्स है जिसका फुल फॉर्म याद रखना, नाम भी याद रखना फॉर एम सी क्यू या one mark. G D I gender development index, H P I human poverty index, T A I technological achievement index and चौथा H C I human consumer index. So यहाँ पे हमारा इस चैप्टर का revision बड़े ही बढ़िया तरीके से कंप्लीट होता है। अगर अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक ठोकिए, like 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 and साढ़े नौ बजे हर रोज़ रात को प्रेजेंट रहिएगा, ठीक है, without miss. And okay, thanks a lot for watching, bye bye, take care, study well, best of luck.